नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, बात अनुभव की कह रहा हूं। संतों का वाक्य है, संतों का संदेश है, लेकिन अनुभव मेरा है। अगर आपको कोई अच्छा लगता है ना, तो अच्छा वो नहीं है, बल्कि अच्छे आप हो, क्योंकि उसमें अच्छाई देखने वाली नजर आपके पास है। उसके भीतर में जो गुण दिखाई दिए वो पारखी नजर आपके पास थी, इसको स्वीकार करिए। और एक बात और कहना चाहता हूं, विश्वास जीवन का सबसे बड़ा खजाना है, उसके बगैर न तो प्रेम संभव है और न प्रार्थना। ओम नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, सितंबर 2023 का महीना बारह के बारह राशियों के लिए कैसा रहेगा, वीडियो आपके सामने है। आपके सामने आपके जीवन की खुशियां और ग्रह नक्षत्र संकेत लेकर पुनः आपके सामने आया हूं। सभी मित्रों और साथियों को श्री कृष्ण जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। और ऋषि पंचमी भी आएगी, उस व्रत की बहुत बहुत बधाई। इस वीडियो में बहुत कुछ है, क्योंकि 29 सितंबर 2023 से श्राद्ध पक्ष प्रारंभ होगा और वो 14 अक्टूबर तक चलेगा। पितृपक्ष पितृ शांति के लिए अद्भुत माना गया है। यदि आपको किसी ने भी पितृ दोष को लेकर कोई चर्चा करी है तो भयभीत होने की जरूरत नहीं है। इस वीडियो में मैंने बहुत से उपायों की चर्चा की है, प्रत्येक राशि की अलग-अलग। साथ ही सितंबर का महीना ग्रह नक्षत्रों के हिसाब से आपके लिए कैसा रहेगा, क्या आपको लाभ मिलेगा, कारोबार में सफलता मिलेगी, नौकरी में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, या जो कैरियर संबंधी परेशानी उससे मुक्ति मिलेगी, या फिर परेशानियों से जूझना पड़ेगा। क्या भाग्य आपके पक्ष में दस्तक देगा, किन किन क्षेत्रों में विशेष सावधानी बरतनी पड़ेगी, इन सभी चीजों को मैं विस्तार से बताऊंगा। ग्रह नक्षत्रों का राशि परिवर्तन किस किस क्षेत्र पर क्या क्या प्रभाव देखने को मिलेगा, इस विषय पर नक्षत्र गणनाओं के आंकलन के साथ साथ मैं अपने विचार आपके सामने रखूंगा। साथ ही प्रयास करूंगा कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार, स्वास्थ्य और शिक्षा के दृष्टिकोण से सितंबर 2023 का महीना बारह के बारह राशियों के लिए कैसा रहेगा, इस विषय पर भी बात करूंगा। गणनाएं लगन के आधार पर भी होगी और गणनाएं चंद्र राशि के आधार पर भी रहेगी। तो सबसे पहले राशिफल पे आऊं, मैं ग्रह गोचर की बात कर लेता हूं। सितंबर माह के प्रारंभ में सूर्यदेव से करता हूं। सूर्यदेव माह के आरंभ में स्वराशि सिंह में संचरण करेंगे। 17 सितंबर से सूर्यदेव कन्या राशि में प्रवेश करेंगे।
मंगलदेव माह के आरंभ से अंत तक कन्या राशि में संचरण करेंगे। बुधदेव माह के आरंभ में वक्री अवस्था में सिंह राशि में विराजमान रहेंगे। पंद्रह सितंबर को बुधदेव सिंह राशि में मार्गी होंगे। बृहस्पति देव माह के आरंभ में मेष राशि में विराजमान है और 4 सितंबर को बृहस्पति देव मेष राशि में वक्री अवस्था में संचरण करेंगे। शुक्रदेव माह के आरंभ में वक्री अवस्था में कर्क राशि में संचरण कर रहे हैं। 4 सितंबर को शुक्रदेव कर्क राशि में मार्गी होंगे। शनिदेव सितंबर के महीने में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में वक्री अवस्था में संचरण करेंगे। राहुदेव मेष राशि में और केतुदेव तुला राशि में संचरण करेंगे। सितंबर माह में ग्रहों का जो युति संबंध है, 1 सितंबर से 17 सितंबर तक सूर्यदेव और बुधदेव की युति सिंह राशि में रहेगी। 17 सितंबर से माह के अंत तक सूर्यदेव और मंगलदेव की युति कन्या राशि में रहेगी। इस माह बुधदेव और शुक्रदेव मार्गीय अवस्था में रहेंगे। बृहस्पति देव और शनिदेव वक्री अवस्था में संचरण करेंगे। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, ये जो राशिफल है ना, ये चंद्र राशि पर आधारित है। कोशिश ये भी की मैं लगन के हिसाब से आपको जानकारी दूं, वो भी आपको जानकारी मिलेगी। आपकी मेष राशि है या मेष लगन है, दोनों ही आधार पर राशिफल पर मैंने मेहनत की है। लेकिन राशिफल को चंद्र राशि से देखने में अच्छा लगेगा। राशिफल महिलाओं के लिए भी है, पुरुषों के लिए भी है, युवाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए और बच्चों के लिए भी। और ये राशिफल जनरल है। आप चाहते हैं कि आपके लिए आपकी जन्म कुंडली क्या संकेत दे रही है, तो नीचे नंबर आ रहे हैं, उन नंबरों पर संपर्क करके आप जानकारी हासिल कर सकते हैं। मित्रों साथियों, एक बात और कहना चाहता हूं कि मेरा आंकलन है और मैंने कभी किसी पर दबाव नहीं दिया है। ये मानो न मानो ये आपकी मर्जी, ये निवेदन हमेशा मैं आपसे करता हूं। अब सितंबर के महीने में 12 के 12 राशियों पर नक्षत्र गणनाओं के आधार पर क्या आंकलन होगा, इस विषय को लेकर आपके सामने। और सबसे पहले बात करूंगा भचक्र की पहली राशि यानी मेष राशि कि विभिन्न ग्रहों में विभिन्न राशियों में संचरण कर रहे हैं। ग्रहों का आपके ऊपर यानी मेष राशि पर सितंबर 2023 के महीने में क्या प्रभाव रहेगा। सितंबर 2023 में ग्रह योगा योग मेष राशि वालों के लिए क्या संकेत दे रहे हैं, सबसे पहले बात करूंगा मेष राशि की राशि अधिपति मंगलदेव की। मेष राशि वालों के लिए मंगलदेव लगन और अष्टम भाव के स्वामी होकर कन्या राशि छठे भाव में संचरण करेंगे विपरीत राजयोग में। छठे भाव में विराजमान मंगलदेव की चतुर्थ दृष्टि नवम भाव, सप्तम दृष्टि द्वादश भाव और अष्टम दृष्टि लगन भाव पर रहेगी। मनोबल मजबूत होगा, साहस और हिम्मत में बढ़ोतरी होगी, आशावादी और सकारात्मक सोच का लाभ मिलेगा। नौकरी करने वालों के लिए समय अच्छा रहेगा। किसी भी प्रकार की मेष राशि के जातक जातिकाओं को कैरियर को लेकर, कामकाज को लेकर विशेष परेशानी नहीं आएगी।
उच्च अधिकारियों के साथ काम करने का आनंद आएगा और बहुत से संबंधों में सुधार होगा। मनोवांछित सफलता मन को प्रसन्नता प्रदान करेगी। नौकरी में तरक्की, आर्थिक लाभ और आर्थिक पक्ष की सुदृढ़ता के रोजगार के साधनों में बढ़ोतरी होगी। लेकिन पारिवारिक सदस्य व्यक्तिगत बातों को लेकर उलझना नुकसानदायक रहेगा। क्रोध पर नियंत्रण रखना आवश्यक होगा। अनावश्यक कलह और झंझटों में सावधानी बरतनी होगी। पारिवारिक जीवन में सफलता के लिए निजी स्वार्थ का त्याग करना जरूरी होगा। पारिवारिक रिश्तों में असंतोष की भावना दूरियां बढ़ाएगी। यात्रा में सावधानी बरतनी पड़ेगी और स्वास्थ्य का ध्यान रखना पड़ेगा। ये लगन के आधार पर लग्नाधिपति मंगलदेव की चर्चा आपके थी कि मेष राशि वालों के लिए सितंबर का महीना मंगलदेव क्या कह रहे हैं। अब मैं बात करूंगा सूर्यदेव की। सूर्यदेव पंचमेश होकर स्वराशि पंचम भाव में संचरण करें और सप्तम दृष्टि से ग्यारहवें भाव को देख रहे हैं। कुछ नए संपर्क बनेंगे जो भविष्य के लिए काफी काम आएंगे। आपकी मन की अभिलाषाएं पूरी होगी। समाज में आपका मान सम्मान मजबूत होगा। लोग आपकी प्रशंसा करेंगे। आप व्यवसायिक क्षेत्र में उच्च शिखर को हासिल करने के लिए जो प्रयास कर रहे हैं उसमें सफलता के चांसेस ज्यादा नजर आ रहे हैं। आपकी पर्सनैलिटी में निखार होगा। आपको अपने काम को पूरे अधिकार के साथ करेंगे। व्यवसाय में जबरदस्त तरक्की का संकेत नजर आ रहा है। आपकी सभी योजनाएं सफलता की ओर आगे बढ़ेगी। Share market, stock market, trading market में सफलता का संकेत है, लेकिन आपको अनुभव होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखेगा। सत्रह सितंबर को सूर्यदेव कन्या राशि छठे भाव से संचरण करेंगे। सप्तम पूर्ण द्वादश भाव को देखेंगे। आप नौकरी में हैं, चाहे वो सरकारी चाहे प्राइवेट, पहले की अपेक्षा इस समय कार्यस्थल पर आपका वर्चस्व बढ़ेगा और आपकी जो मजबूती वो काफी बेहतर रहेगी। जॉब के क्षेत्र में मनोनुकूल कुछ कर गुजरने का सुअवसर प्राप्त होगा। वरिष्ठ अधिकारी से अच्छे संबंध बनेंगे जिसका लाभ आपको मिलेगा। सरकारी क्षेत्र में लाभ के अच्छे मौके मिलेंगे और वाद विवाद में आप विजय होंगे। कानूनी मसलों में आप विजय होंगे। कारोबारी योजनाएं काफी समय से जो लंबित पड़ी हुई है उन्हें दौरान उन्हें इस दौरान रास्ता खुलने का संकेत नजर आए। योजनाएं शुरू हो सकती है, लाभ होगा, आत्मबल में बढ़ोतरी होगी, कंपटीशन में सफलता मिलेगी और शत्रुओं पर विजय हासिल होगी। ये सूर्यदेव का संकेत है। बात बुधदेव की करते हैं। बुधदेव तीसरे और छठे भाव के स्वामी के माह के आरंभ में वक्री अवस्था में सिंह राशि पंचम भाव में संचरण करेंगे। सप्तम दशि से ग्यारहवें भाव पंद्रह सितंबर को बुधदेव सिंह राशि में मार्गी होंगे। सत्रह सितंबर को पंचम भाव सूर्यदेव और बुधदेव बुधादित्य योग में विराजमान है। बुधदेव का यह संचरण युवाओं और विद्यार्थियों के लिए अनुकूल लाभ का संकेत दे रहा है। परिस्थितियां अनुकूल, चाहे कैरियर हो, चाहे कामकाज हो, चाहे कारोबार हो या एजुकेशन का क्षेत्र हो। युवा युवा और विद्यार्थियों के लिए शिक्षा और कैरियर के क्षेत्र में सफलता के संकेत है। उस संकल्प की भावना बनी रहेगी। व्यापार में अच्छा लाभ मिलेगा। ऋण और रोग से मुक्ति मिलेगी। आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। आपके पास संचार कौशल अच्छा होगा जिससे कि आपके कार्य करने में आपको सुलभ रहेगा। एक नई दिशा दे सकते हैं। आपकी बुद्धि में वृद्धि होगी, बुद्धि सकारात्मक रहेगी। इस समय अपने पुराने शौक के प्रति आपका झुकाव रहेगा।
आपकी सोच, कार्य क्षमता, कार्यकुशलता में बढ़ोतरी होगी, जिसका फायदा आने वाले समय में निश्चित तौर पर आपको मिलेगा। बात बुधदेव की थी, अभी बात बृहस्पति देव की करूंगा कि सितंबर के महीने में बृहस्पति देव क्या संगे। बृहस्पति देव नवम और द्वादश भाव के स्वामी होकर केंद्र त्रिकोण की उत्तम स्थिति में लगन भाव में मेष राशि में संचरण कर रहे हैं राहु देव के साथ। चार सितंबर को बृहस्पति मेष राशि में वक्री होंगे। वक्री बृहस्पति की पंचम दृष्टि पंचम भाव, सप्तम दृष्टि सप्तम भाव और नवम दृष्टि नवम भाव पर रहेगी। कामकाज, कारोबार, व्यवसाय, नौकरी, आर्थिक दृष्टिकोण से इस दौरान किए गए प्रयासों से सकारात्मक परिणाम प्राप्त होंगे। व्यवसाय की दृष्टि से आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी, मनोबल मजबूत रहेगा, स्वास्थ्य अनुकूल रहेगा, भाग्य का साथ मिलेगा, नौकरी में इंक्रीमेंट और प्रमोशन का लाभ मिलेगा, व्यवसाय और नौकरी में सुखद अनुभव होंगे और विदेश संबंधी कार्यों में सफलता मिलेगी। वीजा, ग्रीन कार्ड संबंधी कोई मामला है जो बाहर रह रहे उनको इस महीने लाभ और सफलता मिलेगी। मेहनत, परिश्रम, सकारात्मक सोच, आपकी रचनात्मकता का पूरा पूरा लाभ आपको मिलेगा और भाग्य में बढ़ोतरी होगी। नए प्रोजेक्ट को पूरा करने का अवसर आपको मिलेगा। बृहस्पति देव की दृष्टि पांचवें भाव रहने से जो जातक संतान के लिए प्रयास कर रहे हैं उन्हें मेडिकल का सहारा लेना चाहिए। इस समय संतान योग का संकेत नजर आ रहा है। शेयर मार्केट, स्टॉक मार्केट में लाभ होने की संभावना है। बृहस्पति की दृष्टि आपके सातवें भाव पर रहने से जो जातक जीवन साथी की तलाश में है उन्हें जीवन साथ उन्हें जीवन साथी की तलाश पूरी होने का संकेत नजर आ रहा है। यानी आप अविवाहित हैं तो विवाह का योग है। बृहस्पति की नवम दृष्टि नौवें भाव पर है। आपकी सही दिशा, सकारात्मक दृष्टिकोण के साथ कोई भी आप प्रयास करेंगे सफलता आपका दामन और उसमें सफलता मिलेगी आप। साथ ही अध्यात्म रुझान अच्छा रहेगा, आपका मन चैतन्य सत्ता के साथ ईश्वर के साथ जुड़ने का करेगा। आपकी संपूर्ण समस्याओं का समाधान का संकेत नजर, पिता पक्ष और वयोवृद्ध सदस्यों का पूर्ण सहयोग मिलेगा। संकेत बृहस्पति देव का था। और बात करते हैं शुक्रदेव की कि शुक्राचार्य मेष राशि वालों के लिए क्या संकेत दे रहे हैं सितंबर के महीने। शुक्रदेव दूसरे और सप्तम भाव के स्वामी को माह के आरंभ में वक्री अवस्था में कर्क राशि चतुर्थ भाव से संचरण करेंगे। सप्तम दृष्टि दसम भाव को देंगे। चार सितंबर को शुक्रदेव कर्क राशि में मार्गी होंगे। पारिवारिक सदस्यों का अच्छा सहयोग प्राप्त होगा। पारिवारिक सदस्यों की वजह से बिजनेस में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा और वो कंधा से कंधा मिलाकर आपका साथ देंगे। कारोबार में आय वृद्धि का मौका है। कारोबार में धन में बढ़ोतरी होगी। नौकरी के लिए शुक्रदेव शुभ संकेत दे रहे हैं। कार्यस्थल पर आपकी स्थिति बेहतर होगी। परिवार के साथ समय बिताने का अवसर मिलेगा और मनोभिलाषाओं की पूर्ति होगी। इस माह आप घर में ही काम करते हुए अपने परिवार के साथ आनंद से रहेंगे। यदि आप कोई जमीन जायदाद वाहन खरीदने का प्लान कर रहे हैं तो सफलता मिलेगी और माता का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। ये था शुक्रदेव का संकेत। अब मैं बात शनिदेव की करूंगा। शनिदेव दसम और एकादश भाव के स्वामी माह के आरंभ में अंत तक वक्री अवस्था में कुंभ राशि लाभ भाव में संचरण कर रहे हैं। ग्यारहवें भाव में विराजमान शनिदेव की तीसरी दृष्टि लगन भाव पर है, सातवीं दृष्टि पंचम भाव पर है, दसम दृष्टि अष्टम भाव पर है। कामकाज, कारोबार, व्यवसाय, नौकरी, आर्थिक दृष्टिकोण से समय आपका पूर्णतः आपके पे, समाज में आपका वर्चस्व बढ़ेगा, मार्केट में आपकी साख अच्छी रहेगी और सामाजिक व्यवस्था में पूर्णतः आपका मान सम्मान बढ़ेगा।
यदि आप नौकरी नौकरी में है तो पूरी ईमानदारी और गंभीरता से काम करेंगे और उसमें आपको सफलता मिलेगी। उच्च पदाधिकारी आपका सहयोग करेंगे, किसी वरिष्ठ अधिकारी का सहयोग आपको अपने कैरियर में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करेगा। तकनीकी क्षेत्र, इंजीनियरिंग का क्षेत्र, मैकेनिज्म, विज्ञान से जुड़े युवा और विद्यार्थियों के लिए महा बड़ा लाभदायक रहेगा। उच्च शिक्षा प्राप्त कर विद्यार्थियों के लिए अनुकूल समय, अपने कैरियर को मनचाही दिशा देने में सफल होंगे। यदि आप शोध कर रहे हैं कोई, तो आपके लिए ये माह बहुत अनुकूल रहेगा। बात करते हैं राहुदेव की। राहुदेव मेष राशि लगन भाव में संचरण करेंगे। मनोबल मजबूत होगा, कर्म में रुचि बढ़ेगी, कार्य में सफलता भी मिलेगी और लेन देन के मसले भी आपके पक्ष में रहेंगे। अकस्मात बहुत सी चीजों को आपको करने का मौका मिलेगा, नई नई चीजों की आप खोज करेंगे, कुछ लाभदायक और शुभ घटनाएं भी घटेगी। लेकिन लगन भाव में विराजमान राहुदेव एक बात का संकेत दे रहे हैं कि व्यर्थ की फॉल्स इल्यूजन से बचना रहेगा, व्यर्थ के भ्रम से दूर रहना होगा। स्व आंकलन बहुत जरूरी, अपने साथ रहना बहुत जरूरी है। हवा में बात नहीं करे, हकीकत के साथ जुड़ना बहुत जरूरी। केतुदेव तुला राशि सप्तम भाव में है। सप्तम भाव में केतुदेव का संचरण आर्थिक दृष्टिकोण से अच्छा संकेत दे रहा है। कैरियर, कारोबार, नौकरी में उत्तम अवसर बनेंगे, मेहनत परिश्रम का लाभ मिलेगा, डेली इनकम बढ़ेगी। लेकिन निजी रिश्तों को लेकर, वैवाहिक जीवन को लेकर परेशानी का संकेत दे रहे हैं। और इस बात का भी संकेत मिल रहा है कि आप जल्दबाजी में कारोबार में निवेश नहीं करें, जल्दबाजी में कोई विस्तार नहीं करें या कारोबार में परिवर्तन नहीं करें, क्योंकि केतु सप्तम भाव में यह संकेत दे रहा है कि इससे आपको हानि हो सकती है। मित्रों साथियों, ये नौ कन्या ग्रहों का विभिन्न भावों में विभिन्न राशियों में संचरण का प्रभाव था। जब ये ग्रह आपस में योगायोग करेंगे, युति संबंध बनाएंगे, दृष्टि संबंध बनाएंगे, तब मेष राशि वालों के लिए सितंबर के महीने में क्या प्रभाव रहेगा, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। मेष राशि के जातक जातकों सितंबर का महीना क्या संकेत दे रहा है? क्या खुशियां मिलेगी, अपनों का साथ मिलेगा, व्यापार में सफलता मिलेगी, नौकरी में अनुकूलता आएगी, शिक्षा में लाभ मिलेगा, क्या परिवार के लोग आपके साथ खड़े रहेंगे? ये सारी बातें मैं आपको चंद्र राशि के आधार पर बताऊंगा, क्योंकि जब आपस में ग्रह योगायोग कर, करते हैं या दृष्टि संबंध करते हैं या युति संबंध बनाते हैं, तो चंद्र राशि के आधार पर आपके ऊपर क्या प्रभाव रहेगा। सबसे पहले बात करूंगा कामकाज, कारोबार, नौकरी और आर्थिक स्थिति। मेष राशि वालों के लिए राशि अधिपति मंगलदेव माह के आरंभ से अंत तक लगन और अष्टम भाव का स्वामी होकर छठे भाव कन्या राशि में संचरण करेंगे। कारोबार, कामकाज, नौकरी के लिए से मेष राशि वालों के लिए सितंबर का महीना बेहतर और शानदार सफलता का संकेत है। सफलता में चार चांद लगेंगे आपकी मेहनत, आपकी परिश्रम और आपकी संघर्ष से। छठे भाव में विराजमान मंगलदेव की चतुर्दशी भाग्य भाव पर है, सप्तम दृष्टि बारहवें भाव पर और अष्टम दृष्टि लगन पर है। मेष राशि वालों के लाभ भाव में शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में वक्री अवस्था में संचरण करें और बृहस्पति देव से त्रिएकादश संबंध है। लगन में विराजमान बृहस्पति की पंचम दृष्टि पंचम भाव, सप्तम दृष्टि सप्तम भाव और नवम दृष्टि नवम भाव पर एक से अधिक धन प्राप्ति के योग बनेंगे। आय के साधनों में विस्तार होगा। आपका व्यवसाय लोहे का है, स्टील का है, कंस्ट्रक्शन का है, ट्रांसपोर्ट का है, कोई ब्यूटी प्रोडक्ट का है, वाहन सेल प्रचार का है, प्रॉपर्टी की लाइन में है तो लाभ के अच्छे संकेत में। कोई पुराना फंसा हुआ धन भी वापस मिलने की प्रबल संभावना है। कारोबारी परिस्थितियां आपके अनुकूल रहेगी, रुके हुए काम बनेंगे, रुके हुए धन की प्राप्ति होगी, आकस्मिक धन प्राप्ति के अच्छे योग है, सफलता के अच्छे योग। आप फिल्म इंडस्ट्री में या न्यायालय में है, सरकारी नौकरी में उच्च पदों पर विराजमान है, समय अच्छा संकेत दे रहा है। गाड़ी, घर, नई जमीन, प्लॉट लेकर, प्लॉट को लेकर भी महत्वपूर्ण लेने का संकेत नजर आ रहा है। आप गाड़ी खरीद सकते हैं, आप घर खरीद सकते हैं, कोई प्लॉट खरीद सकते हैं, निवेश कर सकते हैं, उसकी योजना बना सकते हैं। नक्षत्र गणना ऐसा संकेत दे रही। राजनीति के क्षेत्र में आपका वर्चस्व बढ़ेगा, बेहतर कार्य करने का सुअवसर मिलेगा। राजनीतिक संबंधों में अनुकूलता आएगी, एक बेहतर प्रदर्शन के साथ साथ सही समय, सही स्थान और बेहतर कार्य करने का मौका भी मिलेगा। उधार लेन देन के मसले हल होंगे, कार्य का विस्तार होगा, व्यवसाय विस्तार का अच्छा मौका मिलेगा। यदि आप बेरोजगार, रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे, कैरियर संबंधी मसले अनुकूल रहेंगे और नौकरी में उन्नति के पूर्ण संकेत है। नौकरी में उन्नति कारक नई जिम्मेदारी मिलने से मन प्रफुल्लित प्रसन्नचित रहेगा और सरकारी नौकरी में है तो समय आपके लिए मनोनुकूल स्थानांतरण और प्रमोशन का भी है। पारिवारिक दृष्टिकोण से मेष राशि वालों को सितंबर के महीने में थोड़ी सावधानी बरतनी पड़ेगी, अग्रेशन से बचना पड़ेगा, क्रोध से बचना पड़ेगा, छोटी छोटी बातों से नहीं उलझना है, जीवन साथी के शब्द जाल में नहीं उलझना है, छीटा किसी से बचना है, व्यर्थ के तर्क वितर्क से दोनों विवादों में नहीं पड़ना है। और यदि आपने ध्यान नहीं दिया तो निजी संबंधों में दूरियां नजर, नजर आ रही है। सितंबर के महीने में पारिवारिक रिश्तों को लेकर फूंक फूंक कर आपको कदम रखना होगा, रिश्ते आपको निभाने होंगे, अपनों के साथ विवाद हो सकता है, दाम्पत्य जीवन के प्रति थोड़ा सचेत रहना होगा। हाँ, 4 सितंबर शुक्र मार्ग के अवसर में चतुर्थ भाव में संचरण करके थोड़ी सी पारिवारिक स्थिति अनुकूल होगी, पारिवारिक सदस्यों का पूर्ण सहयोग और प्यार मिलेगा। जीवन साथी की वजह से पारिवारिक जीवन में प्रेमपूर्ण रहेगा। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग पर जीवन साथी के साथ रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी। लेकिन तर्क वितर्क वाद विवाद कलह से बचने के लिए आपको थोड़ा सा शांत रहना होगा, समझौतावादी नीति अपनानी पड़ेगी। आप युवा हैं, आप विद्यार्थी हैं, कैरियर और एजुकेशन के दृष्टिकोण से भी नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही है कि लाभ और सफलता का संकेत है कामकाज है, कारोबार में, नौकरी में और शिक्षा के क्षेत्र में। Management, medical, law, BTech, BA, BSc, BBA, architect या सेना से संबंधित या शिक्षा या आर्मी या नेवी या एयरफोर्स से आपका कोई परीक्षा है या उस क्षेत्र में आप काम करते हैं, आप जॉब करते हैं, तो आपके लिए उत्तम अवसर का संकेत है। प्रतियोगी परीक्षा से मैं प्रतियोगी परीक्षा भी अच्छी रहेगी। यदि आप सिविल सर्विसेज की अध्ययन युवा है तो आपको अच्छा मौका मिलेगा। हाँ, ये अलग बात है कि थाली में प्रवेश कर कुछ नहीं मिलेगा, इसके लिए मेहनत और संघर्ष करना पड़ेगा, लेकिन परीक्षा परिणाम मेहनत और परिश्रम के अनुरूप रहेंगे। परिवार का पूरा साथ मिलेगा, कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से मेष राशि वालों के लिए सितंबर का महीना थोड़ा सावधानी का संकेत दे रहा है। लगन भाव में राहुदेव का संचरण और सप्तम भाव में केतुदेव का संचरण, अनावश्यक तनाव, परेशानी, घुटन, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों का संकेत नजर आए। आंखों संबंधी परेशानी, हेडेक हो सकता है, बेचैनी है, रह सकती है। आंतों और पित्त जनित समस्याओं का संकेत भी नजर आ रहा है। अपच है, एसिडिटी, गैस है, पेट संबंधी कोई समस्या है तो चिकित्सा में लापरवाही नहीं करिए। ये था मेष राशि वालों के लिए सितंबर 2023 के महीने का नक्षत्र गणनाओं के आधार पर आंकलन। अब सितंबर के महीने में यदि कामकाज, कारोबार, नौकरी, परिवार, स्वास्थ्य को लेकर कहीं परेशानी है तो क्या करें? तो सर्वप्रथम उपाय है हनुमान जी के श्री चरणों में हर रोज एक महीना आठ रेसे केसर चढ़ाना है और हनुमान जी के चरणों से सिंदूर लेकर अपने भाल पर जरूर लगाना है। यदि कैरियर में उठापटक है तो मीठी तंदूर की रोटी गरीब निर्धन व्यक्ति को अपने हाथ से खिलाना उत्तम उपाय रहेगा। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि उनतीस सितंबर से श्राद्ध पक्ष प्रारंभ हो रहा है, तो मेष राशि वाले क्या उपाय करें? मित्रों और साथियों, आप चाहते कि पितृ देवता आपको आशीर्वाद दे, तो जब श्राद्ध प्रारंभ हो उससे पहले अपने पितरों की जो फोटो है वो अच्छी तरह फ्रेम कराकर घर के दक्षिण दीवार में लगा दीजिए। उनके सामने दीपक जलाइए, फूल और पुष्प भेंट करिए, हर रोज नई माला पहनाएं और उनसे आशीर्वाद करें, उनको प्रणाम। श्राद्ध पक्ष में हर रोज अपने पूर्वजों के नाम पर गरीब निर्धन जरूरतमंद व्यक्ति को श्रद्धा अनुसार भोजन जरूर कराएं। श्रद्धापूर्वक हर रोज पितृ पूजन के उपरांत पूर्वजों को याद करके अपनी क्षमता के अनुसार गरीब निर्धन व्यक्ति को श्राद्ध पक्ष में भोजन और वस्त्र का दान देना बहुत उत्तम रहता है। जिस तिथि को आपके पूर्वजों का श्राद्ध हो उस दिन रुद्राभिषेक जरूर करें, पितृ शांति होगी। और रुद्राभिषेक के बाद में श्रद्धा अनुसार गरीब गाय को दान देना उत्तम रहेगा। गाय को चारा दीजिए, गरीब को भोजन करें, वस्त्रों का दान। लगातार ये पंद्रह दिन रहेंगे। हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान और ब्रह्म मुहूर्त में पीपल के वृक्ष पर जल चढ़ाना भी अच्छा रहेगा। शाम को दीपक जलाना भी पितरों के लिए उत्तम लाभ का संकेत मिल रहा है। श्राद्ध पक्ष की त्रयोदशी के दिन मेष राशि वालों गाय के उपले से अग्नि प्रज्वलित करें और गाय के शुद्ध देसी घी और गुड़ मिलाकर पितरों के नाम से हवन करना बड़ा उत्तम रहेगा। लगातार श्राद्ध पक्ष में हर रोज सुबह और शाम मिट्टी का दीपक, मिट्टी के दीपक में कपूर अपने घर में जरूर जलाए, इससे पितर प्रसन्न होते हैं। मित्रों साथियों, कैसे पितरों को प्रसन्न करें? इस महीने आपको कोई परेशानी तो क्या उपाय करें? इसके साथ साथ नक्षत्र गणनाओं के आधार पर जो आंकलन था वो मैंने आपके सामने रखा। न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था। आप कह रहे आप ही करेगा, मानो न मानो आपकी मर्जी। हाँ, आंकलन मेरा था और मेरे से कोई भूल और गलती हो गई तो दोनों हाथ जोड़कर आपसे क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daatimaharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है।
मनुष्य हूं और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daatimaharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daatimaharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग बीस से पच्चीस पचास लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daatimaharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।